जहिन सातियों, सद्धार्थ भईया कि इस वीडियो में आप सभी का हारदिक स्वागत है सबसे पहले तो नव वर्ष की आपको धेर सारी शुब कामना है Very warm, happy, prosperous, new year to you and your family Specifically जब आप UPSC की तयारी कर रहे हैं तो आप सभी को धेर सारी शुब कामना है 26 मई को आपका एक्जाम है, आराम से पढ़ियेगा, schedule के हिसाब से पढ़ियेगा लेकिन इस वीडियो में आप जुड़े हैं कि ऐसी चर्चा पे मेरे साथ जहां पर इसरों ने भारत को एक गर्व होने का फिर से मौका दे लिया गौर्वानवित कर दिया है, फिर से आसमान का सीना चीरते हुए एक और successful mission आपके सामने, मुबारक हो इसरों, मुबारक हो आप सभी को और आपके एक्जाम के perspective में ये topic अपहारा GS paper 3, space technology से related आने वाला है अभी तो GS paper 3 mains में चंद्रयान से related सवाल आये थे तो आईए सबसे पहले देखते हैं कि आखिर ISRO ने ऐसा क्या कर दिखाया, जो कि पूरे दुनिया में वावाही हो रही है आखिर expo sat mission है क्या, और किस तरीके से space technology में भारत कितनी आगे बढ़ रहा है वो सब हम इस वीडियो में जिक्र करेंगे और सबसे पहले तो हम यहां इस वीडियो पर आते हैं, वीडियो में प्ले कर देता हूं यह S. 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 सुमनात सहब, Chairman of Isro, कह रहे हैं Happy New Year to all of you Happy New Year to all of you Happy New Year to all of you यह देखिए Happy New Year to all of you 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 itan-city collaboration Awesome, Exposat Mission Happy New Year to all of you Happy New Year to all of you Happy New Year to all of you इर्मने जितनी शब्द बोला है जो Key words, उन Key words को हम detail में समझेंगे, जैसे ExpoSat Mission क्या है, PSLV ने क्या कमाल दिखाया है, 350 किलो मेटर क्या है, 650 किलो मेटर क्या है, और Polix क्या है, तो मतलब बहुत मता आगए, जब मैं पढ़ रहा था इसके बारे में, तो अपने आपको भारती होने पे गौरवानवित महसूस हो रहा था, कि भारत जो है, वो मतलब कमाल कर रहा है, दुनिया देख रही है, और कुछ तो बड़े यूनीक यूनीक चीजे हैं, मैं आपको बताता हूँ इसमें, लेकिन इससे पहले, आप क्या क्या समझेंगे इस वीडियो में, कि ISRO ने जो लांच किया है, आखिर इस मिशन की कितनी इंपॉर्टन्स है, पूरे पहुत चुका है, अब स्पेस में, ये हमारा एक्सपो सैट है, और कई सारे पेलोड ये लेकर जा रहा है, और साथ में इन्होंने अनौन्स भी किया है, आप क्या समझेंगे इस से, कि ब्लैक होल क्या होता है, ISRO का एक्सपो सैट मिशन क्या है, इसके कितने पेलोड है, उस functions क्या क्या है, इसका primary objective क्या है, एक्सपो सैट का design किस ने बनाया, और किस orbit में ये पहुँचा है, पोयम क्या है, सब कुछ, नंबर वन हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले, कि भाई, ISRO ने ये जो मामला एक्सपो सैट बनाया है, ये collaborate किया है, रमन इंसिटूट, Research Institute Bangalore, करनाटका में, ठीक है, ISRO और RRI का ये collaboration है, नंबर वन, ये तो आपको exam perspective से पता चल गया, दूसरी चीज में आपको बता दू, नीचे comment section में Google form है, उसको fill करिए, और personal mentorship के लिए आप मुझसे जुड सकते हैं, चाहे आप college से हो, full time हो, या job के साथ सब प्यारी कर रहे ह हम लोग हर weekend पे 11 बजे एक personalized mentorship session रखते हैं, जहांपर आप doubt में होते हैं, क्योंकि अब वो time आचुका है, जहांपर आप बहुत doubt में होंगे, तो आप ज़रूर नीचे comment section में आईए, मेरे telegram पर आके high बोलिए, हम लोग connect करेंगे, और साथी में ये भी समय आचुका है, test series ज़राना ही पड़ेगा, क्योंकि अब आपके performance की evaluation होगी, strength, weaknesses क्या-क्या है, तो आप अभी enroll कर लीजे, और इसको परजेज कर सकते हो, आप अड़ा 24-7 IS की test series, बहुत ही अलग test series है, आप जैहिंद 17S नाम का code आप use कर सकते हो, maximum discount के लिए home delivery toppers box नहीं समझ में आता है कुछ तो comment section में जो google form है या फिर जो telegram का link है, वहाँ जाओ, और आप लिख दो, हम खुद हमारी team आपको personally reach out करेगी, इतना बड़ा box आपको घर पे भिजवाया जाएगा, जिसमें सब test series रहेगी, 50 test series रहेगी, ठीक है, चलिए हम तो topic पर लौट कर वापस आते हैं, सबसे पहले यह समझते हैं कि आखिर यह black hole होता क्या है, यह अब देख रहो चक्र, यह हमारा ब्रह्मांड है, ठीक है, कोई भी चीज, अगर आप ऐसे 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 घुमाओं के खुब जोर से, तो बीच में एक hollow create हो जाता है, ठीक है, वही hollow यहाँ दिखता है, जिसको दुनिया black hole के नाम कितनी छोटी सी छोटी चीज समा सकती है, खो सकती है, गायब हो सकती है, और इसका पता किसी को भी नहीं लग पाएगा, अब चाहे वो एक planet ही क्यों ना घुश जाए, चाहे एरोपलेन क्यों ना घुश जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, अगर आप इस चक्र को ध्यान से दे अग में, तो ये है वो solar system का एक छोटा एक बहुत बड़ा हिस्सा, अब हमारा solar system आप देख सकते हो ना कि बिल्कुल ऐसे, ऐसे orbit में सजे हुए है, सारे planet, ठीक है, लेकिन उसमें भी कहीं न कहीं एक space है, जो की नीचे तक जाता है, या उपर तक जाता है, किसो को नहीं पता है, तो हमारे पूरे ब्रह्मान में, यूनिवर्स में, कई सारे solar system है, ठीक है, अब उन में से कई सारे ऐसे space जैसे छेद होंगे, जो की सक कर देते हैं, अब इतना तेज होता है, कहा ये जाता है, कि अगर light भी, sound भी pass हो रहा है, या light भी जा रही है, तो नीचे दिखाई नह करने के लिए, black hole से निकल रही है, जितनी rays, x rays से study करने के लिए, expo set भारत ने launch किया है, और उसको ऐसे orbit में place किया है, कि एक छोटा सापको example, यहाँ पे बना के मैं आपको दिखादेता हूं, ये है हमारा मान लीजे, earth, दिख रहा होगा आप लोगों को, चलिए yellow color का मैं दि इसको clear कर दिया जाए, erase, यह अगर हमारा earth है, यह अगर हमारा पूरा black hole universe हो गया, यहाँ पे बाहरी side में expo set को launch किया गया है, और place किया गया है, तो यहाँ से जो भी radiations जाती है न, जो भी rays जाएंगे, उनको यह हमारे orbit पे जो satellite है, expo set वाली, वो study करेगा, अब इसके बारे में, overall मैंने आपको बता दिया, यही वो study करेगा कि आखिर किस तरीके की यह x-rays है, ताकि universe को समझने में और जादे आसान हो जाए, अब थोड़ा सा हम लोग आगे आते हैं, यह आफिर मामला है क्या, यह आपको समझ में आ गया, अब हम लोग आते हैं, इस से पहले x-rays को study करने के लिए, दो traditional formulas, दो traditional method यूज होते थे, एक तो, यह तो आपको पता ही है, यह हमारी prism light frequency, जिसको हम कहते हैं, spectroscopic method, एक तो spectroscopic method की वज़े से हम rays को समझते थे और उन में से bifurcate करते थे, दूसरा है यह telescopic method, यह लदाक के हनेल जगह पर है, लदाक में यह placed है telescopic, यह millions of millions उपर kilometer तक की sound, rays वगएरा यह सुन सकता है, लेकिन यह दोनो traditional method थे, एक method होता है, जो की optical, जो की यह वाला, एक method होता है, radio bands, यही दो method हुआ करते थे, कि किसी celestial object, universe का कोई भी अगर कुछ rays आ रही है, तो इनको या तो optical के form में, या तो radio के form में, हम लोग उसको analyze करते थे, और फिर कोई निशकर्स पर आदमी पहुँचता था, अब क्या हुआ है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है, अब देख सकते हैं, कि पहले जमाने में spectroscopic और image and time based data obtained किया जाता था, telescope से या satellite based mission से, from the optical to the radio frequency, polarization of celestial sources was done either optical और radio band, अब polarization क्या होता है, polarization में मैं आपको साधारन सब्दों में बता रहता हूँ, चलिए, yellow वाला उठा लेते हैं, यह हमारी है rays, यह हमारी x-rays है, यह unpolarized है, यह unpolarized है, मतलब कि यह भ्रमित नहीं है, बिल्कुल सीधे जा रही है, एक होती है, यह है rays, यह होती है rays, यह है polarized, इसका मतलब यह है, कि यह भ्रमित हो चुकी है, दिशा ही नहीं, इनका किसी भी direction में जा रही है, और क्यू जा रही है, क्योंकि कई सारे magnetic field से ये टकराती हैं ये जो x-rays जब कई सारे magnetic field से टकराएंगी तो ये फिर ऐसे ऐसे हो जाएंगी अब ऐसे में पूरी दुनिया के पास कोई ऐसा object नहीं था कोई ऐसा tool नहीं था जो की measure कर सके इसमें से x-ray pure rays कौन-कौन सी आ रही है क्रमित हो जाते थे लोग बहुत मुश्किल होता था कि इस घचड पचड में से कैसे हम ये वाली चीज को निकालेंगे कैसे हम study करेंगे तो भारत ने पहले क्या होता था पहले prism वाला होता था और पहले ये वाला होता था अब भारत ने introduce कर दिया है polarimetry x-ray और उसका satellite भी डा से सतीज धवन research center से PSLV जब launch हुआ एक तारिक को तो खूब उपर गया 22 मिनट में ही पहुँच गया था 650 km उपर वहाँ पे expo sat को छोड़ दिया गया उस orbit में और expo sat जो है वह अब चक्कर लगाएगा ठीक 22 मिनट बाद उस जो पेलोट था हमारा rocket था वो और नीचे आ गया लगबख साथे 300 km वहाँ पे हमने ड्रॉप किया poem को poem जो कि अभी हम आगे discuss करेंगे poem भारत का पहला non-human एक तरीके से space station है non-human पहले मतलब यहाँ पर हुआ करता था जमीन पर धरती पर लेकिन अब भारत का अपना space station minimal space station वहाँ पर डाल दिया गया है जो कि non-human है मोदी जी ने भी बढ़ाई दी है काफी यह great start of 2024 thanks to our scientist this is launch is wonderful biggest news इसरो को फिर से मुबारक बाद और तारीफें दी गई थी ठीक है इस image में देख सकते हो 650 km पर expo sat deployment हो गया है इस orbit में ठीक और ठीक नीचे फिर ps4 में poem operation orbit में डाला गया है अब यह है क्या वो सब जिकर करते हैं इसरो का expo sat mission क्या है यह primary payload of expo sat include करता है क्या-क्या दो चीज़ें pollux और aspect expo sat की दो payloads है ठीक है याद है चंद्रयान में कितने सारे payloads थे similarly expo sat के दो payloads है अब दो payload में एक आता है polarimator instrument in x-ray ठीक है polarimator instrument in x-ray और दूसरा है x-ray spectroscopy end timing यह दोनों बहुत ही जादे important है जो मैंने आपको भी draw करके बनाया है यह दोनों वही काम करेंगे ठीक है बनाया एक pollux किसने बनाया है RRI रमन रिसर्च इंसिट्यूट जो की instrumental in measuring polarimetry parameters यह parameter measure करेगा ठीक है while expect built-in you are raw satellite center bangalore यह focus करेगा spectroscopy और timing में यह जो mission है यह इसकी लगबक 5 साल का life span है validity है providing an extended window for scientist observation and data collection यह पहला ऐसा observatory बनेगा जो की भीया space में है इससे पहले observatory कहां थी धर्दी पर थी अब यह देख सकते हो यह है हमारा अर्थ यह है sun यहां से इसको launch किया गया है launch करते करते यहां पर फोड़ा गया फिर नीचे ले आए गया अब आते हैं हम लोग इधर अब detail में जाते हैं कि आखिर यह polyx है क्या आप देखिए इस image में यह sample image है polyx related electronic packages, polyx viewing access यह सारे चीज़ें आप बहुत जारे विज्ञान में मत जाएगा वरना आप क्या पता आपको जो humanities के बच्चे उनको hangover हो जाता है इतना जादे science पढ़ लेते हैं तो लेकिन important है polyx क्या है यह दुनिया का पहला ऐसा instrument design हुआ है जो की x-ray को लगबग आज से 10 किलोट्रोनिक वोल्ट energy band में measure करेगा ठीक है इट comprises of poly matter which is key component to filter light originating from bright sources मतलब bright sources black hole से light आ रही है कहीं से भी light आ रही है उसको यह क्या करेगा observe करेगा और एक तरीके से filter करेगा bright sources को उन lights को filter करेगा क्योंकि वो polarized होती है और उनको यह polyx जो है वो filter करके separate कर लेगा ठीक है अब आईए दो तरीके sources होते हैं एक persistent sources और एक होता है transient sources तो polyx जो है वो persistent source का का काम करेगा और aspect जो है वो transient source का का काम करेगा अब transient में क्या होगा यह इस वज़े से design किया गया है जब polyx इसको एक filter करके lights देगा तो aspect जो है वो इसकी spectroscopic resolution और functions बताएगा ठीक है it will observe variety of sources like अब जब ऐसे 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 जो मैंने दिखाया था आपको इतनी सारी घचर पचर वाली जो polarized ray हैं उसमें से polyx sharp rays को निकालके अलग कर देगा filter कर देगा सबको और यह जो है aspect वो बताएगा यह आ कहां से रही है light कैसी lights हैं यह इसका origin क्या है यह सब बताएगा aspect जैसे की x-ray pulsers हो गए black hole binaries हो गई मतलब क्या proper black hole से आ रहा है यह फिर किसी तारा से वो energy आ रही है अलग-अलग हमारे जो celestial bodies है ब्रह्मान ने कहां से वो rays lights आ रही है low magnetic field neuron stars active galactic nuclei और aegean neuron stars क्या होते हैं जब भी आप देखा होगा आपने कोई भी milky wave अगरा बीच में जो black spot होता है उसको लोग neuron stars बोलते हैं ठीक है आ गया बात समझ में अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं कहने का मतलब यह है कि by studying the polarized x-ray जो की कहां से आ रहे है magnetars, black holes और surrounding environment से neutron stars से scientist जो है वो radiation का nature समझ पाएंगे आखिर यह radiation का किस तरीके का nature है इसकी behavior क्या है इसकी properties क्या है ठीक है उस हिसाब से कुछ instrument design हो सकते हैं जमीन पर धरती पर ताकि इन raises से बचते हुए कैसे हम को instrument design करें ताकि हम उपर जब जाएंगे आप किसी को भेजेंगे तो फिर वो damage ना करें वो बरबाद ना करें multitudes of proposes involved in generation of these radius ठीक है these two additional parameters with the spectrographic timing जो हमने बताया है इसको मदद करेंगा research ताकि हमारी जो present understanding है पुरी की पुरी बर्मांड के बारे में उसको समझने मदद करेंगा कि आखिर जो कहीं तारा तूटा या फिर कुछ बना या फिर कुछ कायब हुआ तो उसमें radiations आ कहां से रही है कौन सी radiations है ताकि हम अपने ब्रमांड के बारे में celestial body के बारे में और बहतर समझ सकें ऐसा experiment NASA ने भी 2021 नौ दिसम्बर को किया था जिसका नाम था IXPE मतलब Imagine X-ray Polarimetry Explorer और यह जो है operate किया गया था polarization measurement within the soft band 208 energy band और हम लोग का जो है वो कितना है 8 से 30 किलो electron है तो काफी जादे heavy ठीक है besides experimenting इतना expo sat payload will offer expand observational energy band it is designed to perform x-ray polarization medium x-ray तो जो US वाले थे उनका small x-ray से related था भारत जो है वो medium x-ray में अब घुस रहा है जो कि पहला ऐसी country बन सकता है medium के मामले में तेक है अब हम बात करते हैं पोयम क्या थिर पोयम है क्या यह है पूरा model पोयम का पोयम इस रो इन न्यू यर पोयम in space creating wealth from waste यह जो आप design देख रहे हो यह space डर्बिस से ही बनाया गया है और इस पोयम को design करने में इस रो ने कई सारी startup companies में भी इसमें participate की हो कई already experienced है साथ ही में अगर हम बताएं तो इसमें 10 पेलोड है इसमें 10 में से एक बड़ा important पेलोड है जो कि सिर्फ महिलाओं ने बनाया है जिसका नाम आता है आगे जाके V sat तो यह जो हमारा कोयम है PSLV orbital experimental module जिसको हम कोयम कह रहे है P का मतलब हो गया PSLV O Orbital E Experimental M Module यह fourth stage है हमारे PSLV satellite का जो की 60th flight लेगा और carry कर रहा है Exposat मतलब PSLV यह अपनी 60 उड़ान भर रहा है Exposat को लेके और X-ray Polarimeter Satellite POEM will have 10 experiment और यही POEM पहला है non-human space station होगा हमारे अर्थ के उपर यही है जो की 300 km धरती से उपर 300 km के orbit पे रखा गया है लगबग ionosphere वाले zone में इसको किस ने बनाया है Institute in Tiruvanandhpuram सिर्फ और सिर्फ महिलाओं ने बनाया है तो आप यह prelims में सवाल आ सकता है कि दुनिया की पहली ऐसी satellite कौन है जो कि सिर्फ और सिर्फ महिलाओं ने बनाया है यह बहुत बड़ा question बन सकता है जिसका नाम है VSAT expo sat में जो नीचे वाला है poem उसके अंदर जो VSAT है वो बनाये गया है अच्छा यह क्यों है क्योंकि यह low cost और non human है Indian Space Station यह low cost और non human Indian Space Station है creating wealth from waste यह किस ने कहा है सोमनात जी ने कहा है दो तीन चीज़ें और काफी important यहाँ पर देख लेते हैं Dhruv Space Limited, Dhruv Space Private Limited ने यह कहा है क्योंकि इनका भी हिस्सा है 19 पेलोड में से एक पेलोड बनाने का इनका कहना यह है कि हमाने वाले टाइम पर यह हमारा aim और objective है कि हम micro satellites launch करते रहें ताकि हम अपने space को अच्छे से समझ पाएं और साथ ही innovation, imagination को कैसे हम innovation से meet कर सकते हैं विक्रम सारभाई Space Center which is part of इसरो flying two experiment a fuel cell power system, a high energy cell यह लोग भी involved हैं इसमें जितने भी POEM के partner हैं वो basically low cost resource पर जाना चाह रहे हैं जो कि अब मैं आपको बता दूँ, यह total experiment है लगबख 200 करोड में हुआ है और यही अगर कहीं बाहर होता तो I am sure इसमें 4-5,000 करोड तो लगता ही लगता 200 करोड में क्योंकि इन लोगों ने पुराना debris भी use किया है जो debris space में, जो craft में बचा रहता है, तूटा-फूटा रहता है या फिर जो use हो चुका है उसको भी हम use करते हैं परविष्ट यूज भी किया हुआ है इसरो इस ओपनि इट्स टोर प्राइवेट कमपनी के लिए भी open कर रखा है ताकि हम अपनी space economy को boost करें और आत्म निरभर भारत बन सके यह किस ने कहा है? यह डॉक्टर पवन गोएंका जो की chairman है in space के इन space क्या है? इंडियन नैशनल स्पेस प्राइवेट प्लेयर्स जो है वो government के साथ मिलकर काम करते हैं इनका कहना यह है कि अभी पूरे world में भारत ने भारत की जो space की economy हो मतर 2% है लगबग 8 billion dollar की लेकिन आज से ठीक 8-10 साल बाद भारत जो है पूरे world में 8% global economy को देगा space technology इसका लगबग 44 billion dollar बनाएगा भारत अगले 10 सालों में अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है और यही पर last में जो हमारे इसरो के chairman सहाब है एस सोमनात उनका कहना यह है कि यह जो साल है हमने बहुत ही एतिहासिक शुरू किया है और इस साल को और बहतर बनाने के लिए हमारे पास और भी कई सारे launches हैं लेकिन आने वाले time पे 2024 is going to be the year of mission गगणयान आपको याद है न कि गगणयान mission क्या था सूरयान गगणयान हम इस video के end में हमने एक session लिया था गगणयान के उपर जो भारत का अपना space station होगा वो बहुत important है मैं video का link लगा दूँगा आप link में जरूर जाइएगा I hope चीजने आपको थोड़ी समझ में आई होंगी इसलिए एक सवाल है आप लोगों के लिए सवाल ये है Prelims 2014 में ये सवाल आ चुका है और सवाल ये है Which of the following pair is correctly matched spacecraft purpose इस spacecraft का purpose क्या है इन में से कौन से जवाब सही है Cassini high gels orbiting Venus and transmitting data to the earth Messenger mapping and investigating the Mercury Voyager 1 2E क्या है solar system ये एक सवाल है आप comment करके भी इसका जवाब दे सकते है मेरे telegram पे भी इसका answer mentioned होगा आप जब भी Hi बो देंगे मुझे telegram पे तो I hope चीजें आपको थोड़ी समझ में आई होगी कि आकिर भारत ने इतनी बड़ी कामियावी हासिल की है थोड़ा सा भी doubt होगा comment करके बताइए हम लोग mentorship के session में मिलते हैं Thank you so much मिलते हैं अगले वीडियो में जय हिंद जय भारत